नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। काफ़ी बच्चों का ये क्वेरी था कि सर UPPCL जो executiveassistant की वैकेंसी आई है, इसकी जॉब प्रोफाइल क्या है, इसके प्रीवियस ईयर पेपर कहाँ मिलेंगे, क्या है क्या नहीं है। तो प्रीवियस ईयर पेपर का से रिलेटेड जो भी क्वेरी थी हमने ग्रुप में जो था हमारा UPPCL का उसमें हमने दे दिया है। जॉब प्रोफाइल से रिलेटेड मैं आज आपको बता दे रहा हूँ क्या सैलरी रहेगी, कहाँ Posting होगी, क्या वर्क प्रोफाइल है आपकी, इन सब के बारे में डिस्कस हम लोग कर लेते हैं। तो जो लोग चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों तक शेयर करिए। Team Pariksha plus UPPCL executive assistant के लिए प्रॉपर एक बैच चला रही है जो अस्सी परसेंट डिस्काउंट अभी चल रहा है, एडमिशन प्रोसीजर उसका चालू है। तो आप पाँच सौ निन्यानवे रुपया में, मात्र पाँच सौ निन्यानवे में अस्सी परसेंट ऑफ चल रहा है। आप Pariksha Plus ऐप से, ठीक है, Pariksha plus app Google Play Store से डाउनलोड कर लीजिए, वहां से जाकर आप बैच में रजिस्टर कर सकते हैं, क्योंकि क्लासेस आपकी रेगुलर चल रही है, जितना लेट करेंगे उतना छूटेगा और एग्जाम बहुत ही जल्दी हो जाएगा, ये सभी आप लोग जानते हो। तो एक डेफिनेट टाइम में कैसे तैयारी करना है वो प्रॉपर आपको यहाँ पर बैच में बताया जा रहा है। चलिए जॉब प्रोफाइल की बात करें executiveassistant के बारे में, तो इसमें क्या क्या है, आपकी सैलरी क्या है, वर्किंग क्या है, प्रमोशन क्या है, Posting क्या है। तो सबसे पहले हम Posting की बता दें, ठीक है, कि आपकी जब आप रिक्रूट हो जाओगे, एग्जाम एग्जाम दे लोगे, तो Posting कहाँ मिलेंगी। काफ़ी बच्चों का ये कहना होता है कि सर Posting क्या हमें होम डिस्ट्रिक्ट मिलेगी। हाँ, इस जॉब में एक फ़ायदा है आपका कि आपका जो होम डिस्ट्रिक्ट है Posting आपको होम डिस्ट्रिक्ट में ही मिलेगा। जो पावर हाउस आपको पावर हाउस में आपको मिलेगा Posting. हाँ, लेकिन एक बात समस्या ये भी है, आप सोचो कि जो घर से दूर कुछ, क्योंकि सब पावर स्टेशन होते हैं ना हर जगह, एक डिस्ट्रिक्ट में कई पावर स्टेशन होते हैं, कई सब पावर स्टेशन होते हैं और वहां पे इनकी Posting होती है। तो ये कोई जरूरी नहीं कि जो आपके घर के पास वाला है वही मिल जाए। डिस्ट्रिक्ट आपका सेम रहेगा, उस डिस्ट्रिक्ट में आपको किसी भी जगह पर भेज देता है, किसी भी कस्बे में भेज सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये एक चीज सुकून की बात है। बहुत कम चांस ऐसा होता है कि जहां आपको डिस्ट्रिक्ट ना मिले, जब डिस्ट्रिक्ट में जगह नहीं रहेगी, ठीक है, तब जाके ऐसा चांस बनता है कि आपको दूसरे डिस्ट्रिक्ट में भेज दिया जाए। लेकिन मोस्ट ऑफ the chances ये हैं कि आपको होम डिस्ट्रिक्ट अलॉट होगा। हाँ, ये चांस है कि आपको आपके बगल वाला घर के एकदम पाँच किलोमीटर वाला वो पावर हाउस नहीं मिलेगा, ठीक है। ऑलमोस्ट कम से कम दस बारह किलोमीटर का डिफरेंस होगा, या बीस किलोमीटर या पच्चीस किलोमीटर मान सकते हो, तीस किलोमीटर, जो भी डिस्टेंस हो, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो होम डिस्ट्रिक्ट जॉब अच्छी खासी टाइमिंग, जो जनरल आपकी टाइमिंग होती है दस बजे से जाओ पाँच बजे तक आप बैठ के जॉब करो। डेस्कटॉप जॉब है, मतलब डेस्क पे बैठ के करने वाला है, सिटिंग जॉब है, कोई फील्ड से रिलेटेड आपका जॉब इसमें नहीं है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। वर्किंग क्या है आपकी, तो एक आप नाम सुने होंगे कई जगह लोग कहते हैं एक्स ई एन, ठीक है, वो होता है एग्जीक्यूटिव इंजीनियर, एक्स ई एन वाला जो ये होता है। इनके अंदर कई लोग आते हैं, ऑफिस असिस्टेंट हो गया, अकाउंटेंट असिस्टेंट हो गया, उसके बाद से ये executiveassistant जो हो गए, कैंप असिस्टेंट आ गए जो स्टेनो का काम करते हैं उनका, ये सभी लोग इन्हीं के अंतर्गत जो है काम करते हैं, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। तो ये लोग भी वैसे ही हैं, इनका भी वर्क डिवीजन है। इनका वर्क डिवीजन क्या है executiveassistant वालों का, कि भैया आपको मीटर जो है ना, वो मीटर कि कहाँ मीटर लगना है क्या नहीं, कोई दिक्कत है मीटर से रिलेटेड, तो उन सब चीज़ों की समस्याएं, प्रीपेड मीटर हो गया, टेम्प्रोरी मीटर हो गया, उनसे अब समस्याएं सब सुनते हैं। देखो मेन है क्या है, ये लोग जब सिस्टम पर बैठ के आपको टाइपिंग जॉब है तो उन चीज़ों को आप सुनोगे, जो भी दिक्कत आ रही है आपको फील्ड वाला आपको बताएगा कि इस जगह इस मीटर से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यहाँ पे ये प्रॉब्लम चल रही, चाहे मीटर लग रहे हैं नए इस गांव में, नया मीटर जो हर एक गांव गांव में अब आजकल मीटर लग रहा है, तो उन सब की सूचना इनके पास रहती है कि आज के समय में लोग कहाँ गए हैं मीटर लगाने, तो वो सब चीज़ें इन्हीं यही फाइल बनाती है। ये फाइल बना के जे ई को देंगे, जे ई एक्सीएन को देगा, तो ये प्रोसीजर चलता है। फिर एस डी ओ वाला एक्सीएन जो होगा वो एस डी ओ को देगा, तो ऐसे प्रोसीजर होता है आगे, ठीक है। फिर नया कनेक्शन किसी को लेना है, वो अपनी अर्जी डालेगा, उस अर्जी को ये लोग देखेंगे, पूरा वेरीफाई करेंगे न्यू कनेक्शन के लिए, फिर प्रोसीड करेंगे। किसी का मान लो बिल क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है, कई बार होता है कि आप बिल कटवा देते हो, इलेक्ट्रिसिटी कटवा देते हो, उसके बाद भी आपका बिल उसी पर बढ़ते जा रहा है, तो उसका भी कंप्लेन एक तरह से बोला जाए कंज्यूमर कंप्लेन जो होता है यही दर्ज करते हैं, इन्हीं पर लोग आते हैं कि भैया ये हो गया। मीटर के जो लोड होते हैं इंक्रीज या डिक्रीज करना है, जो इतने के के डब्ल्यू आपका वाट्स का मीटर है उसको कम कराना है या बढ़ाना है, कुछ और इक्विपमेंट बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियों से लेकर आपके जो गवर्नमेंट ऑफिस है उसमें भी, ऐसा नहीं है हर जगह इनका काम होता है, गांव घर, एक एक घर से लेकर गवर्नमेंट के ऑफिस तक का इनका काम रहता है, सबका डिवाइड रहता है। इसीलिए तो इतनी बड़ी वैकेंसी होती है इन जितने भी छोटे पोस्ट जो आपकी यहाँ पे पोस्ट आती है ग्रेड थ्री वाले में, ठीक है, मैक्सिमम ग्रेड थ्री की पोस्ट यहाँ पे निकाली जाती है। अब देखते हो लोड का इंक्रीज और डिक्रीज, कंज्यूमर कंप्लेन, जो मल्टी स्टोर बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बन रही है, चाहे गवर्नमेंट की बन रही है चाहे प्राइवेट बन रहा है, वहां पे जो कनेक्शन आपके अर्जी दिए जाते हैं तो वो कनेक्शन को ये लोग पूरा वेरीफाई करते हैं। प्लस जो यूपीपीसीएल से रिलेटेड जो केसेस चल रहे हैं न्यायालय में, ठीक है, कि आपका कोई दिक्कत है, पता चले कोई कंज्यूमर ही कंप्लेन किया है, तो उन सबका एक तरह से पूरा प्रॉपर फाइल बनाना जुडिशरी की कि क्या केस है, कहाँ का, किस किस गांव का केस है, चाहे किस विभाग का केस यूपीपीसीएल में चल रहा है, उन सब का रिपोर्ट प्रॉपर तैयार करके अपने सीनियर को देना इनका काम होता है, ठीक है। बिल रिलेटेड वर्क, किसी के बिल में कोई डिफॉल्ट आ जाता है, वो सब ये प्रॉब्लम देखते हैं, ठीक है। तो ये जनरल सा वर्क होता है, जब जाओगे तो सब कुछ समझ जाओगे, ठीक है। अब आते हैं सबसे बड़ी बात कि सैलरी सब लोग ढूंढते हो, वर्क तो अपने आप समझ में आता है, जा जाएंगे भाई पैसा, बेरोजगारी का ऐसा माहौल चल रहा है, कोई भी काम दे दो कर लेंगे, ठीक है। मेन है पैसा अच्छा मिलना चाहिए जैसा हम काम कर रहे हैं, तो पैसा बहुत ही अच्छा है। मैं आपको एक सैलरी स्लिप भी दिखा दूंगा, ठीक है। जो लोग इस ग्रेड पे पर पोस्टेड हैं, दो साल से वो वर्क कर रहे हैं, तो अभी उनका बेसिक इंक्रीज हो चुका है, ठीक है। अभी जब आप स्टार्टिंग में शुरुआत जब आप इनिशियल करोगे तो सत्ताईस हज़ार दो सौ आपका बेसिक होगा, तो बेसिक सैलरी आपकी होगी सत्ताईस हज़ार दो सौ।
गवर्नमेंट, यूपी गवर्नमेंट ने एक और अच्छी बात कर दी कि आपको अभी रिसेंट में ही डी ए आपका चौंतीस परसेंट बढ़ा दिया। अब इसका चौंतीस परसेंट हो गया, नौ हज़ार दो सौ अड़तालीस आपको महंगाई भत्ता मिल जाएगा डी ए। अब हाउस रेंट है, अगर आप रूरल में हो, मान लो लखनऊ के किसी उसमें आपको मिलता है पोस्टिंग पावर हाउस के अप्रोक्स में, मान लो विकास नगर में आपको पोस्टिंग मिला है, तो यहाँ पे हाउस रेंट आपका तीन हज़ार हो जाएगा। लेकिन आपके गांव में अगर आपको मिलता है, कोई रूरल एरिया में मिलेगा, तो वहाँ हाउस रेंट एक हज़ार, तो एक हज़ार से तीन हज़ार ये वेरी करेगा। तो हम रूरल का जोड़ ले रहे हैं, एक हज़ार ये हो गया। मेडिकल के लिए दवाई हर महीने आपको दो सौ रुपये का मिलता है, जहाँ तक दो सौ रुपये में आजकल दवाई कौन सी मिलती है भैया, कुछ नहीं मिलता, लेकिन दे रहे हैं, चलो ठीक है। साइकिल के लिए दो सौ रुपया मिलता है। अब साइकिल में कौन जाता है आजकल, सब गाड़ी से जाते हैं, पेट्रोल भराते हैं, लेकिन हाँ दे रही है, ठीक है, दो सौ रुपया ही दे दे। स्पेशल पे डेढ़ सौ रुपया मिलता है, टोटल मिला के सैंतीस हजार नौ सौ अंठानवे रुपया आपकी सैलरी बनती है ये, ठीक है। तो हो सकता है इनकम टैक्स तो अभी कटेगा नहीं आपका, एन पी एस कटता है, नेशनल पेंशन स्कीम जो है, जो आप रिटायर होते हो तो आपको एक बार थोक में मिलता है ना पैसा, तो वही यहां से कटता है। वो जो कटता है वो एन पी एस डिडक्शन बोला जाता है उसको, वो दस परसेंट बेसिक और डी ए का मिलाकर होता है। बेसिक प्लस डी ए अगर मिला लोगे उसका दस परसेंट कटता है आपका, तो छत्तीस सौ चौवन रुपया जो है आपका एन पी एस कटेगा, ये तो कटना तय है। ये डिडक्शन आपका फिक्स है, चाहे कितना भी पाओ। तो ओवरऑल अगर सैंतीस हजार नौ सौ अंठानवे में से हमें छत्तीस सौ चौवन माइनस कर दें तो चौंतीस तीन सौ तिरालीस रुपया आपका इन हैंड मिलेगा। हो सकता है सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, पांच सौ और कट जाए आपका, तो चौंतीस हजार इन हैंड आपको सैलरी मिलेगी स्टार्टिंग में। अभी मैं एक सैलरी स्लिप आपको दिखा रहा हूं, जो वो दो साल से कार्यरत हैं उस जगह पर, ठीक है, उनकी सैलरी स्लिप है। हम्म ये वाला देखिए, तो यहां पे आप देख रहे हो इनकी जो बेसिक है वो तीस हजार छह सौ हो गया है, ठीक है, क्योंकि आपका बेसिक बढ़ता जाता है, इंक्रीमेंट बढ़ता है ना, तो इंक्रीमेंट आपके बेसिक पे ही लगता है, तो तीस हजार छह सौ हो गया। देखो नौ चौरानवे सौ छियासी इनका डी ए मिल रहा है। हाउस रेंट है क्योंकि ये गांव के साइड में पोस्टेड है, ठीक है, तो वहां पे इनको एक हजार मिल रहा है। मेडिकल दो सौ हो गया, साइकिल ये, ये आपको भी मिलेगा चीजें, ठीक है। बाकी अभी ये इनकम टैक्स के दायरे में आ चुके हैं, तो इनका इनकम टैक्स और एन पी एस सब कटता है, तो कटने पिटने के बाद इनको कहीं ना कहीं इकतालीस सैंतीस हजार मिल रहा है अभी इनको, ठीक है, सैंतीस हजार। देखो इकतालीस हजार छह सौ छत्तीस इनका बन रहा है, चार हजार चार सौ अड़सठ इनको क्या हो जा रहा है, कट जा रहा है, तो सैंतीस हजार मिल रहा है। और आप जाओगे तो चौंतीस पे करोगे तो ऑलमोस्ट एक दो साल में आपको यही आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। और भी जैसे, क्योंकि जो कटता है एन पी एस एन पी एस वो आपके फ्यूचर के लिए ही होता है, उसके लिए हेडेक मत रहिए, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए अब हम लोग आपको सैलरी तो बता ही दिया, अच्छा खासा भाई चौंतीस से स्टार्ट हो रहा है ग्रेड थर्ड की नौकरी में, तो ब, तो है ही, इससे ज़्यादा आप क्या लोगे, ठीक है।
अब आते हैं इसके प्रमोशन में। तो पहले आप executive assistant ग्रेड थर्ड पे बनोगे, फिर आप ग्रेड टू पे आओगे, फिर ग्रेड वन पे जाओगे, तो आपका जो ग्रेड पे है ना वो इंक्रीज करता जाएगा, आपका ग्रेड पे इंक्रीज करता जाएगा। अभी तो इंक्रीमेंट एक होता है, साल साल में इंक्रीमेंट लगता है, तो उस इंक्रीमेंट में ग्रेड पे नहीं बढ़ता है, उस इंक्रीमेंट में आपके बेसिक में इंक्रीमेंट लगता है। लेकिन जब आप पोस्ट आपका प्रमोशन होता है तो उसमें ग्रेड पे बढ़ता है। तो ग्रेड पे आपका जैसे लेवल फोर पे हो तो फिर आगे बढ़ोगे, फिर आगे तो ऑफिस असिस्टेंट बनोगे ग्रेड वन के। ऑफिस असिस्टेंट की भी जॉब आती है लेकिन वो ग्रेड थ्री की आती है, रिक्रूटमेंट थ्री पे होता है। फिर आप लास्ट में सबसे ऊपर सुपरिटेंडेंट, मतलब ऑलमोस्ट चार साल चार साल तीन चार साल के अप्रोक्स में आपका प्रमोशन, चार पांच साल के अप्रोक्स में जैसे ऊपर वैकेंसी होगी। देखो ऐसा कुछ नहीं है, जितना ऊपर जैसे खाली सीट रहेगी वैसे। अब मैक्सिमम बच्चे तो पढ़े लिखे हैं, सब डिपार्टमेंटल एग्जाम दे के पास हो जाते हैं, डिपार्टमेंटल एग्जाम में और तरक्की होती है, ठीक है। तो ये प्रमोशन होता है, इससे नहीं। तो ये आप मेन है, आप फोकस हो जाओ पढ़ने पे, अच्छी जॉब है और जल्दी मिलती है। सबसे पहली बात कि यूपीपीसीएल में कोई लेट लपाट वाला नहीं है कि आज एग्जाम करा लिया, एक साल बाद रिजल्ट दे रहा है, एक साल बाद टाइपिंग करा रहा है, ऐसा नहीं है। विद इन ए बोला जाए अगर सिक्स मंथ में मिनिमम सिक्स मंथ ले लूं तो इसका पूरा आपको पोस्टिंग, आपका सैलरी वैलरी हो सकता भी आ जाए, लेकिन छह मंथ में आपका सब कुछ क्लियर कर देगा ये। तो आप लोग एकदम डेडिकेटली इस वैकेंसी के लिए लग जाइए, अच्छी खासी पोस्ट आई है, एकदम पूरा जी जान लगा दीजिए। अगर कहीं दिक्कत कोई समस्या है तो आप बताइए, पूरी टीम कोशिश करेगी कि आपकी समस्याओं का समाधान किया जाए। अगर कोर्स से जुड़ना है तो भाई मैंने पहले भी बता दिया आपको कि एकदम न्यूनतम फीस आपको कहीं इससे कम नहीं मिलेगा। पाँच सौ निन्यानवे में पूरा का पूरा बुकलेट्स आपको दिया जाएगा सभी सब्जेक्ट्स के, ठीक है। उसके बाद से वीडियो क्लास है और टेस्ट सीरीज भी है, ठीक है। पूरा प्रॉपर तरीके से ऑनलाइन कोर्स चल रहा है, आप परीक्षा प्लस ऐप से जुड़ सकते हैं। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई दुख दर्द हो तो आप वीडियो के कमेंट में ज़रूर बताइए, उसका पूरा समाधान किया जाएगा। ऐसे ही कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो executiveassistant से रिलेटेड है वो टीम द्वारा आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।